Salad तो आपने बहुत खाया होगा, लेकिन मैं आपके लिए आज चटपटा मज़ेदार Salad recipe बताऊंगी। आप वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिए। तो सबसे पहले दो खीरा लिया है हमने, इसे हम अच्छे से छील लेंगे और छीलने के बाद इसकी दोनों साइड्स को हम निकाल देंगे। दोनों साइड्स में अक्सर ऐसा होता है दोस्तों कि कड़वाहट रहती है ना, तो दोनों साइड्स को निकाल दो तो खीरा कड़वा नहीं रहता। लेकिन अभी आप जब भी Salad बनाओ ना दोस्तों, तो एक बार खीरा टेस्ट ज़रूर कर लेना, वरना आपका Salad वेस्ट हो जाएगा ना, क्योंकि कड़वा खीरा अच्छा नहीं लगता। तो इसकी देखिए दोनों साइड्स हमने निकाल दी है। अब खीरा को हम पतले पतले हिस्सों में काट लेंगे दोस्तों। आप जितने भी पतले या फिर जैसे भी आप काटना चाहते हैं आप काट सकते हैं। शेप आप खीरे की अपने हिसाब से काटिए, जैसे भी आपको पसंद हो और जो भी आपको इजी लगे। और दोस्तों मैं आपके लिए हमेशा मज़ेदार रेसिपीज़ लेके आती रहती हूँ, तो मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब आप ज़रूर कर लीजिएगा। अब हम इसमें आधी छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी छोटी चम्मच चाट मसाला और आधी छोटी चम्मच काला नमक और इसमें आधा नींबू हम निचोड़ देंगे दोस्तों। Salad में जब हम नींबू डालते हैं ना, तो ये बहुत healthy Salad बनता है और नींबू की खटास बहुत tasty लगती है Salad में और एक chatpata salad बनकर तैयार होता है। अब हम इसमें थोड़ा सा हरा कटा धनिया पत्ता मिला देंगे दोस्तों। इसे देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है और इसे सारी चीज़ें हम इसमें आपस में मिला देंगे। दोस्तों आप इस तरीके से एक बार Salad बनाकर देखिए, आप रेस्टोरेंट का Salad भूल जाएंगे। और ये खीरे का मज़ेदार Salad बनकर तैयार है। और अब हम इसे एक प्लेट में निकालेंगे। ये देखिए दोस्तों, लग रहा है ना एकदम tasty tasty खीरा। मस्त आप ठंडे ठंडे खीरे का Salad बनाइए और खाइए। ये गर्मियों में तो खाने में और भी tasty लगता है और Salad तो हर समय आप खाइए, वो खाने में बहुत ही अच्छा है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ा सा भुने हुए जीरे का पाउडर डाल देंगे हम और इसके ऊपर से थोड़ा सा हरा कटा धनिया पत्ता और हम डाल देंगे। तो ये देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है। और ये देखिए मज़ेदार Salad बनकर तैयार है। आप इसे बनाइए, खाइए, सबको खिलाइए। ये खाने में बहुत ही tasty है दोस्तों।